नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज हम सॉल्व करेंगे अपने फोर्थ चैप्टर यानी कि रासायनिक आबंधन एवं आण्विक संरचना से रिलेटेड कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि हमारे पेपर में पूछे जा सकते हैं। तो इनकी अच्छे से प्रैक्टिस करनी है और इनको अच्छे से नोट भी करना है कॉपी में, क्योंकि ये हमारे एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा यूजफुल हो सकते हैं हमारे लिए। तो इसमें जो हम पहला क्वेश्चन ले रहे हैं वो है कि निम्नलिखित तत्वों के लुईस डॉट या फिर बिंदु प्रतीक या फिर संरचनाओं को हमने लिखना है। तो आपको मैग्नीशियम तत्व दिया गया है, सोडियम, ऑक्सीजन और ब्रोमीन, इनके लिए आपने इनका लुईस डॉट स्ट्रक्चर लिखना है। सबसे पहले बात करते हैं मैग्नीशियम के लिए। तो मैग्नीशियम के संयोजी कोश में या फिर वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उन्हीं को दिखाया जाता है लुईस डॉट स्ट्रक्चर में, है ना। तो मैग्नीशियम के संयोजी कोश में होते हैं दो इलेक्ट्रॉन्स, जिन्हें हम इस तरीके से दिखा देंगे। और यही हो गया इस तत्व के लिए लुईस डॉट प्रतीक, ठीक है। सोडियम के लिए देखते हैं तो सोडियम के संयोजी कोश में या फिर वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इसमें भी होता है केवल और केवल एक इलेक्ट्रॉन। तो इसका जो प्रतीक बन जाएगा या स्ट्रक्चर बन जाएगा वो कुछ इस तरीके से बन जाएगा। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के संयोजी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ऑक्सीजन के पास होते हैं छह इलेक्ट्रॉन्स। तो इन्हें हमने दर्शाना है। कैसे दर्शाएंगे, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये लुईस डॉट प्रतीक हो गया किसके लिए? ऑक्सीजन के लिए। ब्रोमीन के लिए बनाइए तो ब्रोमीन के संयोजी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? ये होते हैं सात। तो इसमें दिखा लीजिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। इस प्रकार से इन तत्वों के लुईस डॉट प्रतीक या फिर सिंबल्स हमने लिख दिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित आयनों या फिर अणुओं की लुईस संरचनाएं बनाइए। आपको दिया है हाइड्रोजन सल्फाइड अणु और कार्बोनेट आयन, ठीक है। तो सबसे पहले इसके लिए देखते हैं हाइड्रोजन सल्फाइड के लिए H2S। इसके लिए आपने लुईस स्ट्रक्चर बनाना है, लुईस संरचना बनानी है। तो यहाँ पर केंद्रीय परमाणु या फिर सेंट्रल एटम कौन सा है? ये है सल्फर का, तो इसको रख दीजिए बीच में। हाइड्रोजन के कितने परमाणु हैं? दो परमाणु हैं, तो इसको एक को तो यहाँ रख दिया, दूसरे को यहाँ रख दीजिए। अच्छा, आप मुझे एक बात बताइए कि इसमें टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए? सल्फर के संयोजी कोश में होते हैं छह इलेक्ट्रॉन्स, हाइड्रोजन के एक परमाणु के संयोजी कोश में होता है एक ही इलेक्ट्रॉन, दो परमाणु हैं तो यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन्स हो गए, छह यहाँ पर थे, कितने हो गए टोटल? आठ। तो आठ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर हमने शो करने हैं। तो देखिए सल्फर के पास में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, हाइड्रोजन के इस वाले परमाणु के पास में एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ पर भी एक इलेक्ट्रॉन, इन दोनों की क्या हुई होगी? साझेदारी हुई होगी इलेक्ट्रॉन्स की, यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन्स की साझेदारी हुई होगी और इस टाइप का बन गया इसका लुईस स्ट्रक्चर। तो समझ में आया आपको कि किस तरीके से लुईस स्ट्रक्चर हमने लिख दिया हाइड्रोजन सल्फाइड के अणु के लिए। अब देखिए कार्बोनेट आयन के लिए, तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए लुईस डॉट स्ट्रक्चर लिखते हुए किसी भी अणु या फिर आयन के लिए कि टोटल इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर कितने आएंगे। अब देखिए यहाँ पर जो कार्बन है उसके संयोजी कोश में या वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो इसके पास में होते हैं चार इलेक्ट्रॉन्स, प्लस ऑक्सीजन के एक परमाणु के संयोजी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, छह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, मल्टीप्लाई थ्री क्योंकि तीन ऑक्सीजन के परमाणु हैं। अब टू नेगेटिव का ये मतलब है कि दो इलेक्ट्रॉन्स एक्स्ट्रा आए हैं तभी तो दो नेगेटिव चार्ज आया है, है ना। इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, फोर प्लस सिक्स थ्री ज़ा एटीन प्लस टू, तो टोटल कितना हो गया ट्वेंटी फोर। तो चौबीस इलेक्ट्रॉन्स टोटल इसमें भरने हैं, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पर सेंट्रल एटम है कार्बन, है ना, या फिर केंद्रीय परमाणु यहाँ पर हो गया कार्बन। ऑक्सीजन के हैं तीन परमाणु, एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया और तीसरा ये हो गया। भरने हैं चौबीस इलेक्ट्रॉन्स, याद रखना है, ठीक है। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, आठ, ठीक है? नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, ठीक है? सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, हो गए चौबीस इलेक्ट्रॉन्स फिल, ठीक है? तो इस तरीके से बन गया कार्बोनेट टू नेगेटिव आयन या फिर कार्बोनेट आयन। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है कि H2O अणु एक त्रिपरमाणुक अणु है, यानी कि इसमें तीन परमाणु हैं, है ना? दो परमाणु हाइड्रोजन के, एक परमाणु ऑक्सीजन का। किंतु इसकी ज्यामिति या फिर ज्योमेट्री रेखीय नहीं होती है, ऐसा क्यों? तो इस क्वेश्चन में आप लोग कुछ बात समझे। हम लोगों ने बहुत अच्छे से डिस्कस किया है इस वाले कॉन्सेप्ट को, तो चलिए एक बार रिवीजन कर लेते हैं। हम लोगों ने कुछ रेगुलर और इरेगुलर टाइप की ज्योमेट्रीज या फिर नियमित एवं अनियमित टाइप की ज्यामितियों के बारे में बात की थी। तो इसकी जरा ज्योमेट्री बना के देखिए कि कैसी आकृति या फिर कैसी शेप इस मॉलिक्यूल की बनती है। देखिए ऑक्सीजन है, ठीक है, और हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं। ऑक्सीजन के पास में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं संयोजी कोश में? इसके पास में होते हैं छह इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, और हाइड्रोजन के पास में एक एक इलेक्ट्रॉन होता है। तो ये तो हो गया इसका लुईस डॉट स्ट्रक्चर। और इसकी जो ज्यामिति होती है वो होती है अनियमित ज्यामिति या फिर इर्रेगुलर स्ट्रक्चर, ठीक है। अभी देखते हैं कि इसमें क्या हो रहा है, कि इसकी जो ज्योमेट्री है वो अनियमित या फिर इर्रेगुलर क्यों हो रही है। तो अब हम इसकी आकृति बनाते हैं। देखिए ऑक्सीजन का परमाणु सेंटर में है, यहाँ पर रहा एक हाइड्रोजन का परमाणु, यहाँ पर रहा एक हाइड्रोजन का परमाणु, ठीक है। तो यहाँ पर बन गया एक बॉन्ड, यहाँ पर भी बन गया एक बॉन्ड, बचे दो लोन पेयर, है ना। तो लोन पेयर कैसे बनाते हैं, देखिए यहाँ पर बना दीजिए, एक तो ये हो गया, ठीक है, और दूसरा कैसे बनेगा, दूसरा हो गया ये, ठीक है। तो कुछ इस टाइप की इसकी ज्योमेट्री या फिर शेप बन जाती है, है ना। और इसको अगर और ढंग से बनाया जाए इसकी शेप को, तो हम लोग कैसे बना सकते हैं, इसको हम लोग और अच्छे से बनाते हैं, ठीक है, तो हमें और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ऑक्सीजन रहा बीच में, यहाँ पर रहा एक हाइड्रोजन, यहाँ पर रहा एक हाइड्रोजन, ठीक है, इनके बीच में है बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड, और दो लोन पेयर हैं। और जो इनके बीच में एंगल बनता है या कोण बनता है वो होता है 104.5 डिग्री का या फिर 104.5 डिग्री का। तो ये क्या है, ये है आकृति या फिर शेप H2O अणु या फिर जल के अणु की, ठीक है। और ये जो शेप है ये कैसी है? ये है कोणीय, ठीक है, रेखीय तो नहीं है, ये लीनियर तो नहीं है, है ना, ये एंगुलर शेप है, एंगल बन रहा है। तो यही क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि ये एंगल क्यों बन रहा है, इसको तो सीधे सीधे लीनियर टाइप का होना चाहिए था क्योंकि तीन ही तो परमाणु है, है ना। लेकिन इसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट है अब उसको सोचिए। तो हमने ध्रुवीय और अध्रुवीय यानी कि पोलर और नॉन पोलर टाइप के कंपाउंड्स के बारे में जाना था, है ना। उसमें हमने क्या जाना था कि जहां पर ध्रुवों का निर्माण होता है यानी कि पोल्स का, वो कहलाते हैं पोलर कंपाउंड्स, और जहां पर ध्रुवों का निर्माण नहीं होता है वो कहलाते हैं नॉन पोलर कंपाउंड्स। यहाँ पर पोल का निर्माण हो रहा है कैसे? तो देखिए जो ऑक्सीजन है वो है ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव तत्व, किसके कंपैरिजन में? हाइड्रोजन के कंपैरिजन में, और हाइड्रोजन है कम इलेक्ट्रोनेगेटिव तत्व। तो क्या होता है कि जो ये इलेक्ट्रॉन पेयर है इसको ये ऑक्सीजन अपनी तरफ को खींचने की कोशिश करेगा, क्योंकि ये क्या है, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव तत्व है ना। तो इनको जब ये अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगा, इसका मतलब है ये जो पेयर हैं इलेक्ट्रॉन्स के, ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के पास में एक जैसी डिस्टेंस पर नहीं रह पाएंगे। किसकी तरफ ज्यादा होंगे? ऑक्सीजन की तरफ ज्यादा होंगे, और इसीलिए यहाँ पर इस टाइप का एंगल बनता हुआ हमें दिखता है और इसकी जो शेप बन जाती है वो एंगुलर टाइप की बन जाती है, ना कि रेखीय या फिर लीनियर टाइप की। तो ये वाला क्वेश्चन भी हो गया क्लियर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि नाइट्रोजन अणु और जल के अणु यानी कि N2 और H2O में कौन ध्रुवीय अणु है और क्यों? तो जल के अणु या फिर H2O molecule की जो शेप है वो तो हमने अभी अभी देखी। पहले हम लोग देख लेते हैं N2 के बारे में।
तो जो नाइट्रोजन है इसके संयोजी कोश में होते हैं पांच इलेक्ट्रॉन्स, और जो दूसरा नाइट्रोजन का परमाणु होगा उसके संयोजी कोश में भी कितने इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे? पांच इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे।
तो इस टाइप का कुछ इनका स्ट्रक्चर हो गया, यानी कि जो यहाँ पर बॉन्ड बन रहा है वो किस तरीके से बनेगा, वो बन जाएगा N ट्रिपल बॉन्ड N। तो यहाँ से हमें ये पता चल रहा है, वैसे तो ये इसके नाम से ही पता चल रहा है N2 अणु लिखा गया है ना। तो जो ये N2 अणु है ये कैसा टाइप का मॉलिक्यूल होता है, ये होता है सम द्विपरमाणुक अणु, यानी कि जिसमें दोनों ही परमाणु समान टाइप के हैं, नाइट्रोजन के ही तो हैं दोनों परमाणु, है ना, और उनसे मिलकर बन रहा है एक अणु। तो इसकी प्रकृति कैसी होगी, जो इसमें पेयर होंगे इलेक्ट्रॉन्स के, है ना, इलेक्ट्रॉन युग्म होंगे, वो दोनों के साथ में ही समान रूप से शेयर रहेंगे, एक जैसी डिस्टेंस पर रहेंगे, क्योंकि इन दोनों में से ना ही कोई ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा ना ही कोई दूसरे की तुलना में कम इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, दोनों एक ही जैसी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले परमाणु हैं।
इसलिए यहाँ पर ध्रुव का या फिर पोल का निर्माण नहीं होगा और जो N2 अणु होता है वो हो जाता है अध्रुवी टाइप का अणु, ठीक है। तो ये कैसा मॉलिक्यूल है? नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखना है। दूसरा क्या है? H2O अणु, यानी कि जल का जो अणु है या फिर मॉलिक्यूल है या फिर वाटर मॉलिक्यूल, ठीक है। इसकी आकृति अभी हमने देखी थी। इसमें जो ऑक्सीजन होता है वो होता है सेंटर में, हाइड्रोजन के दो परमाणु कुछ इस तरीके से होते हैं और यहाँ पर दो लोन पेयर होते हैं, यानी कि चार जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उन्होंने बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया होता है। और यहाँ पर इसके बीच में जो एंगल बनता है, बॉन्ड एंगल, वो कितना बनता है? वो होता है 104.5 डिग्री का। ये एंगल इसलिए बन रहा है, वैसे तो इसकी शेप लीनियर होनी चाहिए, अभी अभी हमने डिस्कस किया था, लेकिन एंगल इसी वजह से बन रहा है क्योंकि जो ऑक्सीजन है वो है हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट और इसकी तुलना में, हाइड्रोजन की तुलना में तो ज्यादा ही है, तो इसके पास में स्लाइटली नेगेटिव चार्ज होगा, है ना, जबकि जो हाइड्रोजन के परमाणु हैं उनके पास में स्लाइटली पॉजिटिव चार्ज होगा, ठीक है। इस वजह से जो ये इलेक्ट्रॉन पेयर है जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर रहा है वो ऑक्सीजन की तरफ को ज्यादा होगा बजाय किसके, हाइड्रोजन परमाणुओं के, और यहाँ पर पोल्स बन जाएंगे, ध्रुव बन जाएगा और इसलिए इसकी शेप एंगुलर हो जाएगी या फिर कोणीय हो जाएगी। और इसीलिए जो वाटर मॉलिक्यूल होता है या फिर जल का अणु होता है वो होता है पोलर मॉलिक्यूल या फिर ध्रुवीय अणु, ठीक है। तो ये वाला कॉन्सेप्ट भी हो गया क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले तो देखिए सल्फर डाइऑक्साइड का जो लुईस डॉट स्ट्रक्चर है वो आपको बना के दिया गया है और इसी स्ट्रक्चर से इसमें जो आपको एकाकी युग्म इलेक्ट्रॉन यानी कि लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स नजर आ रहे हैं या फिर बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स नजर आ रहे हैं, उन्हीं से आप फॉर्मल आवेश की गणना कर सकते हैं हर एक एटम पे। सबसे पहले किसके लिए ज्ञात करें तो जो सेंट्रल एटम है यहाँ पर सल्फर, उसी के लिए फॉर्मल आवेश या फिर फॉर्मल चार्ज की गणना करते हैं। तो लिख लेते हैं कि सल्फर परमाणु पर फॉर्मल आवेश, ठीक है, और फॉर्मल आवेश को हम कैसे लिखते हैं तो ये हो गया फॉर्मल डॉट सी यानी कि चार्ज इक्वल्स टू, देखिए सल्फर के संयोजी कोश में या फिर वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये होते हैं छह, माइनस एकाकी युग्म या फिर लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं यहाँ पे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बताने हैं, तो कितने हैं एक दो, तो ये हो गए दो, minus one upon two into कितने बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन्स हैं, इलेक्ट्रॉन्स की संख्या बतानी है, तो एक दो तीन चार पाँच छह, तो ये हो गया यहाँ पर छह, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेंगे तो सल्फर पर फॉर्मल चार्ज आपको प्राप्त हो जाएगा। कितना आ जाएगा यहाँ पर, ये हो गया six minus two minus two three जा हो गया सिक्स, तो कितना हो गया सिक्स माइनस फाइव यानी कि प्लस वन। तो सल्फर के परमाणु पर जो फॉर्मल चार्ज है या फिर फॉर्मल आवेश है वो यहाँ पर आ गया है प्लस वन। अब देखिए जो ये वाला ऑक्सीजन परमाणु है जिसे हम लिख सकते हैं द्विआबंधित, क्योंकि इसके साथ में कितने बॉन्ड्स बने हैं, डबल बॉन्ड बने हैं, ठीक है। तो द्विआबंधित ऑक्सीजन परमाणु पर फॉर्मल चार्ज की गणना आपको करनी है या फिर फॉर्मल आवेश की गणना आपको करनी है। तो ये इक्वल्स टू हो जाएगा कितने ऑक्सीजन के वैलेंस शेल में या फिर संयोजी कोश में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो ये होते हैं छह, माइनस कितने यहाँ पर एकाकी युग्म इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, तो एक दो तीन चार माइनस चार minus one upon two into कितने इलेक्ट्रॉन्स ने बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर रखा है, तो एक दो तीन चार, तो यहाँ पर आ गया चार, ठीक है। Equals to six minus four minus two two जा क्या हो गया, फोर हो गया, तो सिक्स माइनस सिक्स हो गया जीरो। तो यहाँ पर फॉर्मल चार्ज या फिर फॉर्मल आवेश कितना है इस द्विआबंधित ऑक्सीजन परमाणु पर, ये है जीरो यानी कि शून्य। अब देखते हैं इस दूसरे वाले ऑक्सीजन के लिए, जिसे हम लिखेंगे एकल आबंधित, क्योंकि यहाँ पर कितने बॉन्ड्स हैं, सिंगल बॉन्ड है, ठीक है। तो एकल आबंधित ऑक्सीजन परमाणु पर फॉर्मल चार्ज या फिर फॉर्मल आवेश इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, छह, माइनस एकाकी युग्म इलेक्ट्रॉनों की संख्या एक दो तीन चार पाँच छह, तो यहाँ पर माइनस सिक्स हो गया, minus one upon two into कितने इलेक्ट्रॉन्स ने बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट किया है, तो ये हो गए दो, एक दो, तो यहाँ पर आ गया दो, ठीक है। अब ये तो हो गया जीरो माइनस वन, तो यहाँ पर फॉर्मल आवेश या फिर फॉर्मल चार्ज आ गया माइनस वन। तो अगर अब हमें इस पूरे मॉलिक्यूल को या फिर इस पूरे स्ट्रक्चर को फॉर्मल आवेश की तरीके से दिखाना है तो हम इसे कैसे दिखा सकते हैं, पहले तो इसी को ऐसे बना देते हैं, oxygen single bond, sulphur double bond, oxygen, ठीक है। इसके साथ में ये लोन पेयर भी दिखा दीजिए, ये हो गए, यहाँ पर एक लोन पेयर हो गया, या फिर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं जिन्होंने बॉन्ड बनाने में भाग नहीं लिया है, यहाँ पर छह इलेक्ट्रॉन्स हो गए, ठीक है। फॉर्मल आवेश दिखाइए, तो यहाँ पर जो सल्फर है उस पर फॉर्मल आवेश कितना है, इस पर है प्लस वन, ठीक है। सिंगल बॉन्ड वाले ऑक्सीजन पर कितना फॉर्मल चार्ज है, तो यहाँ पर है माइनस वन, ठीक है। और इस पर कितना फॉर्मल चार्ज है, यहाँ पर है जीरो, ठीक है, तो इसको इस तरीके से हम लोगों ने अभिव्यक्त भी कर दिया या फिर दिखा भी दिया। समझ गए कैसे फॉर्मल चार्ज या फिर फॉर्मल आवेश की गणना की जाती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्न अणुओं में ये जो मॉलिक्यूल्स आपको दिए गए हैं इनमें सिग्मा और पाई आबंधों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए, या फिर जितने भी टोटल सिग्मा और पाई बॉन्ड्स हैं उनके नंबर्स आपको यहाँ पर लिखने हैं। तो सबसे पहले है C two H five C L. इसको पहले हम लोग बॉन्ड्स की तरीके से लिख लेते हैं। तो दो कार्बन के परमाणु हैं, इनके बीच में है सिंगल सिंगल बॉन्ड, ठीक है। हाइड्रोजन के कितने परमाणु हैं? पांच हैं। तो एक, दो, तीन, चार और पांच, और यहाँ पर क्लोरीन है इस वाले कार्बन के साथ में जुड़ा हुआ, ठीक है, या फिर किसी भी कार्बन के साथ में जुड़ा हुआ हो सकता है। तो इस टाइप से इसका स्ट्रक्चर बन गया। यहाँ पर आपको कोई भी डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड नजर नहीं आ रहा है, सारे के सारे ही सिंगल बॉन्ड हैं। तो इसका क्या मतलब होता है? इसका ये मतलब होता है कि यहाँ पर केवल और केवल सिग्मा बॉन्ड्स हैं या फिर सिग्मा आबंध हैं। पाई आबंधों की संख्या यहाँ पर कितनी है? जीरो है, ठीक है। तो पहले तो मैं जल्दी से इसी को लिख देती हूँ कि यहाँ पर जो पाई आबंध हैं उनकी संख्या है शून्य या फिर जीरो। अब सिग्मा बॉन्ड्स काउंट कर लीजिए क्योंकि ये सारे के सारे बॉन्ड सिग्मा बॉन्ड्स ही हैं। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, ये हो गया सात। तो सिग्मा बॉन्ड्स की संख्या है सात। इस वाले में देखिए यहाँ पर आपको डबल बॉन्ड्स भी नजर आ रहे हैं, ट्रिपल बॉन्ड्स भी नजर आ रहे हैं। तो पहले इसका स्ट्रक्चर भी कुछ बना लेते हैं इसी तरीके से। यहाँ पर देखिए सी एच थ्री यानी कि single bond H, single bond H और सिंगल बॉन्ड एच, ठीक है। फिर कार्बन, इसके साथ में यहाँ पर एक हाइड्रोजन, डबल बॉन्ड कार्बन, इसके साथ में यहाँ पर एक हाइड्रोजन, फिर यहाँ पर कार्बन, ट्रिपल बॉन्ड कार्बन और यहाँ पर एक हाइड्रोजन, ठीक है। अब बताइए इसमें कितने सिग्मा बॉन्ड हैं और कितने पाई बॉन्ड्स हैं। जो सिंगल बॉन्ड्स होंगे वो तो सारे के सारे ही सिग्मा आबंध होंगे, ठीक है। और पाई बॉन्ड्स कौन से होंगे? पाई बॉन्ड्स बनेंगे सिग्मा बॉन्ड्स के चारों तरफ, ठीक है। तो काउंट कीजिए कितने बन रहे हैं यहाँ पर सिग्मा आबंध। देखिए इसमें एक, दो, तीन, चार, पांच, इन दोनों में से एक सिग्मा होगा, एक पाई होगा। तो छह, सात, आठ, इन तीनों में से जो बीच वाला होगा वो सिग्मा होगा, नौ और ये दस। तो सिग्मा बॉन्ड्स हैं यहाँ पर दस। अब पाई बॉन्ड्स कितने हो गए? तो दो तो यहाँ पर है, ठीक है, सिग्मा बॉन्ड के ऊपर और नीचे वाला, और एक यहाँ पर है। तो कितने हो गए टोटल? तीन पाई बॉन्ड्स यहाँ पर हो गए, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो अगला क्वेश्चन है कि कक्षकों को प्रदर्शित करने में प्लस यानी कि धन और माइनस यानी कि ऋण चिन्हों का क्या महत्व होता है। तो हमने देखा था जब हम लीनियर कॉम्बिनेशन दिखा रहे थे ऑर्बिटल्स का, तब हमने प्लस और माइनस साइन लेते थे हम लोग परमाणविक कक्षकों के लिए, है ना। तो यहाँ पर हम इस तरीके से इसको पॉजिटिव दिखाते थे और इसको नेगेटिव दिखाते थे, क्योंकि हम लोग परमाणविक कक्षकों को तरंग फलन के रूप में अभिव्यक्त करते थे। और मैंने आपको ये बताया था कि जो ये प्लस और माइनस हैं ये आवेश या फिर चार्जेस को नहीं बता रहे हैं, बल्कि ये चिन्ह क्या प्रदर्शित करते हैं, ये प्रदर्शित करते हैं क्रेस्ट और ट्रफ को किसी वेव में, ठीक है। तो ये अगर कोई वेव है तो जो प्लस साइन होगा यानी कि जो धन चिन्ह होगा या फिर पॉजिटिव चिन्ह जो होगा वो क्या दर्शाएगा, वो दर्शाएगा क्रेस्ट यानी कि श्रृंग को, ठीक है। जबकि जो नेगेटिव साइन होगा यानी कि जो ऋण चिन्ह होगा वो क्या दर्शाएगा, वो दर्शाएगा ट्रफ यानी कि गर्त को, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन भी हमने कर लिया सॉल्व, बहुत ही इजी था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है कि आणविक कक्षक सिद्धांत, आणविक कक्षक सिद्धांत कौन सा होता है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी। इसका प्रयोग करके समझाइए कि जो बेरिलियम अणु है, Be2 अणु या फिर मॉलिक्यूल, इसका अस्तित्व क्यों नहीं होता है, ये क्यों नहीं बन पाता है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें सबसे पहले मालूम होना चाहिए कि जो बेरिलियम तत्व है उसका परमाणु क्रमांक क्या होता है। तो ये होता है Z equals to four. तो इसका मतलब है कि जब बेरिलियम के दो परमाणविक कक्षक आपस में मिलें और आणविक कक्षकों का निर्माण करें तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स इसमें भरे जाने चाहिए, आठ इलेक्ट्रॉन्स इसमें भरे जाने चाहिए, ठीक है। तो जो बेरिलियम का अणु अगर बनता है बाय चांस, ठीक है, हम लोग इसको काल्पनिक रूप में मान रहे हैं कि ऐसा हो सकता है, तो इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा वो कैसे बनेगा। सबसे पहले तो सिग्मा वन एस टू है ना, उसके बाद फिर sigma star one S two, फिर चलेंगे टू एस कक्षकों में तो सिग्मा टू एस टू और फिर sigma star two S two. अब अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कुछ इस तरीके का है तो यहाँ से आप बॉन्ड ऑर्डर ज्ञात कर सकते हैं कितना आता है। तो बॉन्ड ऑर्डर इक्वल्स टू क्या होता है आणविक कक्षकों के लिए, one by two N B minus N A. यहाँ पर एन बी क्या है, आबंधन इलेक्ट्रॉनों की संख्या यानी कि बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं यहाँ पर बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स, तो देखिए टू प्लस टू फोर, और एन ए क्या होता है, प्रति आबंधन इलेक्ट्रॉनों की संख्या यानी कि एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स, तो कितने हैं टू प्लस टू फोर, तो इक्वल्स टू आ गया वन अपॉन टू, यहाँ पर भी हो गया फोर माइनस फोर, तो कितना आ गया, ये आ गया जीरो। अब अगर जो बॉन्ड ऑर्डर है या फिर आबंध कोटि है वो हो जाती है शून्य, तो क्या किसी अणु का अस्तित्व हो सकता है? नहीं हो सकता है, है ना। तो इसीलिए जो बेरिलियम अणु होता है यानी कि बी ई टू मॉलिक्यूल होता है, उसका अस्तित्व नहीं पाया जाता है या उसका बन पाना संभव नहीं होता है। ठीक है, तो मैंने इतना ही लिख दिया कि बी ई टू अणु या फिर बेरिलियम अणु का अस्तित्व नहीं होता। ठीक है, तो आप समझ गए ये बात भी अच्छे से। अब देखते हैं एक लास्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अनुनादी संरचनाओं से रिलेटेड। तो हमें बनानी है सल्फर ट्राइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के लिए रेजोनेंस स्ट्रक्चर या फिर कैनोनिकल स्ट्रक्चर्स। ठीक है, तो बीच में डाल लेते हैं एक लाइन और इन दोनों के ही जो रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स हैं वो बनाते हैं। ठीक है, वैसे हम लोगों ने सीख रखा है, शायद डिस्कस भी किया हो लेक्चर्स में, लेकिन फिर से एक बार हमारा रिवीजन हो जाएगा। तो देखिए एस ओ थ्री यानी कि सल्फर ट्राइऑक्साइड के लिए पहले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स देखेंगे। देखिए सल्फर है यहाँ पर केंद्रीय परमाणु, ठीक है, ये एक ऑक्सीजन के साथ में बनाता है डबल बॉन्ड, ठीक है, और ये रहे जो इलेक्ट्रॉन्स पार्ट नहीं ले रहे हैं। इसके साथ में ये बनाता है उपसहसंयोजक आबंध, या फिर कहीं कहीं पर ना इन डेटिव बॉन्ड्स को या उपसहसंयोजक आबंधों को जनरली सहसंयोजक आबंध की तरह से भी दिखाया जाता है। जो ये एरो का साइन है ये डेटिव बॉन्ड्स या फिर उपसहसंयोजक आबंधों के लिए बनाया गया है। वैसे ज्यादातर इसको भी कोवेलेंट बॉन्ड की तरह से ही दिखा लिया जाता है। तो आप कैसे भी बना सकते हैं, कहीं कहीं पर आपको डेटिव बॉन्ड की तरह मिलेगा और कहीं कहीं पर आपको कोवेलेंट बॉन्ड की तरह ये शो होता हुआ दिखाया जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से इसका एक स्ट्रक्चर तो बन गया कुछ ऐसा। अब देखिए और कैसा इसका स्ट्रक्चर बन सकता है। तो इसका स्ट्रक्चर, क्योंकि यहाँ पर सामने तो मेरे पास जगह नहीं है, तो मैं इसके दो स्ट्रक्चर और बनेंगे जिन्हें मैं यहाँ पर बना दे रही हूँ। ये जो डबल बॉन्ड है ये दोनों साइड शिफ्ट हो सकता है, या तो ये इधर भी शिफ्ट हो सकता है या फिर ये इधर भी शिफ्ट हो सकता है। तो पहले इधर साइड पे शिफ्ट कर लेते हैं इसको, ठीक है। तो हमने पहले इधर साइड पे इसको शिफ्ट करते हुए इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे। इस एरो के साइन को वैसे ही बना लेते हैं जो वाला स्ट्रक्चर हम इसके लिए बनाने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कैसा बन जाएगा, अब ये हो जाएगा एस डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, एक दो तीन चार, और यहाँ पर आ गया ये वाला डेटिव बॉन्ड, ठीक है, तो एक दो तीन चार पाँच छः। उसके बाद यहाँ पर भी आ गया एक उपसहसंयोजक आबंध, ये वाला ऑक्सीजन, ठीक है, तो यहाँ पर भी हो गए एक दो तीन चार पाँच छः, एक कैनोनिकल स्ट्रक्चर इसका ये बन गया।
एक और इसका कैनोनिकल स्ट्रक्चर कैसे बन सकता है? तो अब ये बॉन्ड यहाँ पर शिफ्ट हो जाए अगर, तब इसका स्ट्रक्चर कैसा बन जाएगा? तो कैनोनिकल स्ट्रक्चर एक दूसरे की क्या होते हैं? मिरर इमेज टाइप के ही तो होते हैं, है ना? ये हो गया ऑक्सीजन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। यहाँ पर भी आ गया ऑक्सीजन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। और यहाँ पर आ गया डबल बॉन्ड, ठीक है? एक, दो, तीन, चार। तो इस तरीके से कितने अनुनादी संरचनाएं या रेजोनेंस स्ट्रक्चर बन गए? SO3 या फिर सल्फर ट्राइऑक्साइड के तीन अनुनादी संरचनाएं बन गई। इसे आप अपनी कॉपी में आमने सामने भी बना सकते हैं सबको। अब देखते हैं नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के लिए कितनी अनुनादी संरचनाएं बनती हैं। तो देखिए नाइट्रोजन है यहाँ पर सेंट्रल एटम या फिर केंद्रीय परमाणु, एक इलेक्ट्रॉन रहता है इसका विषम इलेक्ट्रॉन की तरीके से, ठीक है, जो कि अष्टक नियम की सीमा में भी हमने देखा था कि ये पालन नहीं कर पाते हैं ऑक्टेट रूल का, जो विषम इलेक्ट्रॉन परमाणु वाले अणु होते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये रहा डेटिव बॉन्ड या फिर उपसहसंयोजक बंध, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। और इसकी एक और संरचना कैसी बन जाएगी जब ये डबल बॉन्ड यहाँ पर शिफ्ट हो जाए, ठीक है, तो ये कैसा हो जाएगा, एन, यहाँ पर रहा एक इलेक्ट्रॉन, विषम इलेक्ट्रॉन अणु है ये, ठीक है। ये रहा ऑक्सीजन के साथ में डेटिव बॉन्ड या फिर इसे हम सहसंयोजक आबंध के रूप में भी बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर रहा डबल बॉन्ड, एक दो तीन चार, तो दो अनुनादी संरचनाएं हो गई हैं किसके लिए, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड अणु के लिए या फिर मॉलिक्यूल के लिए। तो आज हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए फोर्थ चैप्टर से रिलेटेड। अब आप इनकी खूब सारी प्रैक्टिस करते रहिए और खूब सारा रिवीजन करते रहिए।